हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अपने घरों में ठीक होंगे, खुश होंगे और पॉजिटिव सोच रहे होंगे। गाइस, मैंने सोचा आज क्यों ना आपके person के दिल दिमाग में देखा जाए कि वो आपके लिए क्या सोचते हैं, वो आपके लिए क्या फीलिंग्स रखते हैं, चाहे आप कांटेक्ट में हैं या नो कांटेक्ट में है। लेकिन मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगी रीडिंग स्टार्ट करने से पहले कि जितना भी हो आप अपने person को पॉजिटिव ही सोचा कीजिए। अगर आपको लगता है कि आपके person आपसे कभी झूठ बोलते हैं या कुछ भी, फिर भी आप थोड़ा पॉजिटिव रहिए। क्यों? क्योंकि अगर आप उनको पॉजिटिव वाइब सेंड करोगे तो वो आपके लिए पॉजिटिव सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। तो प्लीज़ मैं यही बार बार आपको बोलूँगी कि आप कोई भी रीडिंग देखो, पॉजिटिव होकर सोच के ही देखो, नेगेटिव होकर बिल्कुल नहीं सोचना। तो चलिए गाइस देखते हैं, मैं कार्ड शफल करती हूँ। जब तक आप अपने person का नाम लीजिए, उनको अपने माइंड में रखिए, उनका ध्यान कीजिए, ताकि हमको उनकी जो भी फीलिंग्स है वो एक्यूरेट आ पाएँ और मैं आपकी और उनकी एनर्जी को कनेक्ट कर पाऊँ। तो चलिए पहला कार्ड देख तो देखते हैं। फर्स्ट कार्ड ये है, second card, three of card, four. मैं साथ ही साथ शफल भी कर रही हूँ कार्डों को ताकि हमको एनर्जी एक्यूरेट आ पाए। तब तक आप अपने person का नाम अपने मन में लेते रहिए। ये आ गया हमारा नेक्स्ट कार्ड। आप सोच रहे होंगे कि दी आज बहुत लेट शफल कर रही है। एक्चुअली मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, जिसकी वजह से। और देखते हैं कि बॉटम ऑफ द डेक क्या है। बॉटम ऑफ द डेक आया है द डेविल। पता नहीं क्यों मैं जब भी आजकल की जो भी मैं रीडिंग कर रही हूँ उसमें डेविल बहुत आ रहा है।
और देखते हैं कि आपको पता है कि जब भी हम कोई रीडिंग करते हैं, उसमें जो बॉटम ऑफ the deck होता है, वो सबसे बहुत ही इम्पोर्टेंट कार्ड होता है। तो हम इसको रख लेते हैं गाइस। I hope आपको कार्ड सारे दिख रहे होंगे। एक मिनट में कैमरा एडजस्ट कर लूँ पहले। I hope आपको कार्ड दिख रहे हैं। वैसे तो कार्ड तो मैं नहीं देखने हैं, रीडिंग आपने तो रीडिंग सुननी है। तो देखते हैं फर्स्ट कार्ड क्या आया है। एक मिनट गाइस, मैं थोड़ा कैमरा एडजस्ट कर लूँ। Ace of Cups, Three of Swords, the Lover, Justice, the World, Ten of Cups, wow, Fire, Three of Pentacle and the Devil. I hope आपको सारे कार्ड दिख रहे हैं। हाँ यस, आपको सारे कार्ड दिख रहे हैं। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। एक मिनट मैं पहले कैमरा एडजस्ट कर लूँ ताकि आपको भी दिक्कत ना हो और मेरे को भी दिक्कत ना हो। तो जहाँ तक मैं आपके person की एनर्जी पिक कर पा रही हूँ, मेरे को ये लग रहा है, सबसे पहली बात तो मैं ये बताना चाहूँगी कि आपके person आपके लिए बहुत पैशन रखते हैं, बहुत बहुत पैशनेट है आपके लिए, बहुत ज़्यादा। दी लवर कार्ड ये बता रहा है कि आपके person जो है वो आपके लिए बहुत पैशनेट है, बहुत ज़्यादा। उनको आपके प्रति, क्योंकि ये दो कार्ड जो है ना, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, ये जो दो कार्ड है ये ये इंडिकेट कर रहे हैं कि आपके person आपके लिए ऑब्सेस्ड हैं और आपसे बहुत प्यार करते हैं। आपकी ब्यूटी से, आपके माइंड से, आपकी सोल से देखने में आप बहुत खूबसूरत होंगे। अगर हो या नहीं हो ये मैटर नहीं करता उनके लिए, उनके लिए आपका दिल मैटर करता है। आपकी खूबसूरती या आपकी लुक को मैटर नहीं करती उनके लिए, जो भी आपके person है। मुझे यहाँ ये दिख रहा है, अगर मैं एनर्जी पिक जो कर पा रही हूँ कि आपके जो person है वो आपको बहुत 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 प्यार करते हैं और बहुत लॉयल हैं आपके लिए। आपके person जो है आपको बहुत पॉजेसिव है आपके लिए, आपको मतलब पूरा पकड़ के अपने पास रखना चाहते हैं। वो नहीं चाहते कि आप आपको कोई और देखे या आपको कोई और आपसे बात करे। अगर कोई भी आपसे थर्ड person कोई भी बात करता है या आप उनको बताते हो या कुछ भी होता है, उनको बहुत गुस्सा आता है। वो आपको दिखाते नहीं है लेकिन उनको बहुत गुस्सा आता है, उनको स्ट्रेस हो जाता है, उनको ऐसे लगता है कि जैसे तलवारें उसके ऊपर लटकी हों, ऐसे उनको फील होने लगता है, क्योंकि वो आपके लिए बहुत पॉजेसिव हैं गाइस। ये देखिए, आप देख रहे हैं ना कि एक बंदे ने पेंटिकल को कितना ज़ोर से पकड़ के अपने पास रखा हुआ है। आपको कार्ड दिख रहा होगा।
बस ऐसे ही apke person आपको पकड़ के अपने पास रखना चाहते हैं। उनको यह है कि मेरे person को कोई और ना ले जाए, आपके लिए बहुत पोजेसिव है। और ten of cups, sorry guys मेरा डॉग डॉगी है, सॉरी। जो टेन ऑफ कप्स है वो ये बताना चाह रहा है, वो आपके साथ एक घर बनाना चाहते हैं। सॉरी गाइस, मैं यहाँ पे पॉज करती हूँ एक मिनट। हाँ गाइस, तो मैं बता रही थी, सॉरी एक्चुअली मेरे को अपने डॉगी को चुप करवाना था क्योंकि वो बहुत बाहर कोई निकल रहा होगा जिसकी वजह से वो थोड़ा भौंक रहा था। तो चलिए बैक टू अपनी रीडिंग पे स्टार्ट करते हैं फिर से। हाँ, तो मैं बोल रही थी कि apke person जो है वो बहुत ही बहुत ज़्यादा आपके लिए पोजेसिव हैं। वो टेन ऑफ कप्स, वो आपके साथ अपनी फैमिली इमेजिन करती है, आपके साथ शादी करना चाहती है, आपके साथ अपनी लाइफ स्टार्ट करना चाहते हैं, आपको अपना वर्ल्ड मानते हैं। उनको ये है कि आप उसकी सारी दुनिया हो और apke person आपके साथ एक न्यू शुरुआत करना चाहते हैं। उनको ये है कि मैं आपके साथ, मतलब आप उनके लिए सब कुछ हो। जब ये वर्ल्ड कार्ड आ जाता है ना तो इसमें सारी दुनिया समा जाती है वर्ल्ड कार्ड में। तो आप उनके लिए उनकी दुनिया हो। जो भी आपका person है वो आपको अपनी दुनिया मानते हैं, क्योंकि आप में उस इंसान को सब कुछ दिखता है। और जब एक बंदे में सब कुछ दिखने शुरू हो जाए ना तो वो इंसान उनके लिए वर्ल्ड बन जाता है। जैसे हम, मैं आपको कैसे समझाऊं, जैसे हम बोलते हैं ना कि आ, आपको ही ले लो, अगर आप बोलते हो कि मैं, मेरा जो person है वो मेरे लिए मेरी पूरी दुनिया है, आपको चाहे हज़ारों चीज़ें बाहर मिल जाएं घूमने के लिए, मटीरियलिस्टिक चीज़ें बहुत कुछ मिल जाए, फिर भी आपको ये होता है कि नहीं, मेरा person मेरे लिए दुनिया है, मुझे और कुछ नहीं चाहिए उसके प्यार के सिवा, उसके सिवा, क्योंकि आप उसको बहुत प्यार करते हो। उसी तरह apke person भी आपको बहुत प्यार करते हैं, उसके लिए आप उसकी पूरी दुनिया हो। उसको जो कुछ भी दिखता है आप में दिखता है, चाहे वो अच्छाई है बुराई है कुछ भी है, लेकिन उसको आप में दिखता है। क्यों? क्योंकि वो आपको बहुत प्यार करते हैं, वो आपको अपना वर्ल्ड मानते हैं, वो आपके लिए बहुत पैशन रखते हैं गाइस, बहुत पैशन रखते हैं। ये देखिए, बहुत आप देख रहे हैं ना, एक मेल फीमेल खड़े हैं और देखिए ऊपर देखिए, ठीक है, आपको कार्ड दिख रहा होगा। वो आपके लिए बहुत पैशन रखते हैं और वो इतने पोजेसिव है, जब इतने पोजेसिव है आपके लिए कि वो इतने स्ट्रेस में चले जाते हैं कि रात को सो नहीं पाते, आधी आधी रात को उठ के ऐसे बैठ जाते हैं। हो सकता है उनको आपके ड्रीम भी आते हों और वो आपके प्रति सेक्सुअली बहुत ज़्यादा अडिक्ट है, बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड है आपके लिए, बहुत सेक्सुअली फीलिंग रखते हैं वो आपके लिए। आपके जो भी person है आपके लिए बहुत फीलिंग्स रखते हैं गाइस।
आपको चेन की तरह ऐसे बांध के अपने पास रखना चाहते हैं। मतलब बांधने का मतलब ये नहीं कि गलत इंटेंशन से, बांधने का मतलब है कि वो आपको अपने बंधन में बांधना चाहते हैं, अपने प्यार वाले बंधन में बांधना चाहते हैं। जो डेविल की एनर्जी होती है वो ऑब्सेस्ड की होती है, मतलब लस्ट की होती है। लस्ट का मतलब ये नहीं होता, लस्ट के अलग अलग मतलब होते हैं। एक लस्ट का मतलब होता है कि गलत इंटेंशन वाली लस्ट, और एक होता है प्यार, बंधन। ये वो वाला है, क्योंकि इसमें से नेगेटिव कार्ड कोई नहीं है। और आपके जो हमारे यूनिवर्स है वो आपके साथ जस्टिस करेंगे, वो आपके रिश्ते को नया न्याय देंगे। ये देखिए, ये कार्ड बता रहा है जस्टिस का कार्ड कि यूनिवर्स एंजल्स आपकी पूरी हेल्प कर रहे हैं ताकि आपका रिश्ता एक हो सके। तभी तो आपके person अगर आपसे इतना प्यार करते तभी तो वो आपसे आपके लिए स्ट्रेस लेते हैं, रातों को सो नहीं पाते, आपके लिए इतने पॉजेसिव हैं। टेन ऑफ कप्स बता रहा है वो आपके साथ शादी करना चाहते हैं। नेगेटिव कार्ड तो इसमें कोई भी नहीं है, इतनी पॉजिटिव रीडिंग आई है। मैंने जब कार्ड शफल किए थे मेरे को खुद नहीं लग रहा था कि इतनी पॉजिटिव रीडिंग आएगी। मुझे भी बहुत खुशी होती है गाइस, सच्ची बोलूँ तो इतनी पॉजिटिव रीडिंग करके, क्योंकि मैं भी चाहती हूँ कि मेरे जो सब्सक्राइबर है, जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, मतलब उनकी जो person है उनको बहुत पसंद करे, प्यार करें, खुशी खुशी रहें, उनको भी हैप्पीनेस मिले। मेरी भी यही उम्मीद होती है जब मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ, मैं भी यूनिवर्स से प्रे करती हूँ, एंजल्स से प्रे करती हूँ। आप भी यूनिवर्स से, एंजल्स से प्रे कीजिए। और प्लीज़ गाइज, मैं रीडिंग के बीच में बोलना यही चाहूँगी कि आप, कई लोग ऐसे होते हैं कि जैसे person में लड़ाई झगड़ा तो देखो नोक झोंक तो होती रहती है, ठीक है, लेकिन नोक झोंक की वजह से अगर आप उनको अपने person को गलत बोलोगे कि इसके साथ ये हो जाए वो हो जाए, तो वो पता क्या होता है, आप जितनी भी नेगेटिव एनर्जी है ना वो आप उनको सेंड कर रहे हो, और अगर आप उनको नेगेटिव एनर्जी सेंड करोगे तो आपको भी नेगेटिव रिस्पॉन्स ही आगे से मिलेगा। आप बस ये सोचो कि आपने अच्छा सोचना है, जब तक आप खुद अच्छा नहीं सोचोगे ना तब तक आपका अच्छा नहीं होगा। ये नहीं बोलती कि आपका गलत होगा, कहने का मतलब ये है कि आप अपने person को पॉजिटिव वाइब सेंड करिए। अगर उसने आप मान लो उसने आपके साथ झूठ बोला तो आप बोलो कोई बात नहीं, मेरे को अपने person पे बहुत विश्वास, यूनिवर्स को बोलिए, एंजल्स को बोलिए, उनका thank you कीजिए, उनको बोलिए कि नहीं यूनिवर्स, मेरे को अपने person पे इतना विश्वास है कि मेरा person मेरे साथ कभी गलत नहीं कुछ कर सकता, वो मेरे को चीट नहीं कर सकता। अगर आप मन में ये सोच रखोगे तो वाकई आपका person आपके प्रति इतना अट्रैक्ट हो जाएगा। आ, अगर आप उसको एक बार याद रखना गाइस, अगर आप अपने person को पॉजिटिव वाइब सेंड करोगे ना, ये मैंने खुद पर्सनली कई बार देखा हुआ है, जैसे मेरे को कोई चीज़ चाहिए होती है तो मैं सोचती हूँ कि मेरे को ये चीज़ चाहिए, मेरे को मिलती नहीं, फिर मैं ना उस चीज़, जब मेरे को लगता है ना ये चीज़ मेरे को नहीं मिलेगी, तो मैं क्या करती हूँ, मैं पॉजिटिव सोचना शुरू कर देती हूँ कि मैं यूनिवर्स को बोलती हूँ, यूनिवर्स जी मेरे को ये चीज़ मिल गई है, मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत हैप्पी हूँ, thank you angels, thank you universe, मैं उनको बहुत बहुत thank you करती हूँ। तो वो क्या होता है, कुछ ही दिनों में वो चीज़ मेरे को मिल जाती है। क्यों? क्योंकि मैंने पॉजिटिव सोचा और यूनिवर्स से thank you किया कि यूनिवर्स जी आपका बहुत बहुत thank you कि आपने मेरी ये इच्छा पूरी की, आपने मेरी ये विश पूरी की। क्यों? क्योंकि मैंने अपने दिमाग में पॉजिटिव ही रखा, नेगेटिव कुछ भी नहीं सोचा। वैसे मैं आपको बोलती हूँ कि अगर आप अपने person के लिए नेगेटिव सोचोगे कि हाँ वो दो तीन दिन हो गए मेरे से बात नहीं कर रहा, पक्का वो किसी और से बातें कर रहा होगा। अगर तो आप कंफर्म हो इस चीज़ के लिए कि हाँ आपका person किसी थर्ड person से बात कर रहा है तो बात अलग है। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं, हो सकता है वो बंदा बिजी भी हो सकता है, अपने काम में बिजी हो सकता है, अपने वर्क में बिजी हो सकता है, अपनी लाइफ में कहीं बिजी हो सकता है। अगर आपको सपोज करो उसने दो दिन मैसेज नहीं किया तो इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता कि वो किसी थर्ड person से ही बात कर रहा है। हो सकता है उनके घर की कोई प्रॉब्लम्स हो जिसकी वजह से वो आपको रीच आउट नहीं कर सकता, राइट। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आप जितना हो सके अपने person को पॉजिटिव वाइब सेंड कीजिए। अगर मान लो दो दिन उसका मैसेज नहीं भी आ रहा तो ये नहीं कि आप तीसरे दिन उसके साथ लड़ना झगड़ना झगड़ना शुरू कर दो। आप प्यार से पोलाइटली पूछो कि क्या हुआ, आप कहाँ थे। उनको जितना आप पॉजिटिव और अच्छी बात बोलोगे, जितना अच्छा ट्रीट करोगे, उतना अच्छा आपको रिस्पॉन्स मिलेगा, क्योंकि उनके मन में आपके लिए प्यार जागेगा कि ये बंदी, अगर एक बात बोलूं, अगर मान लो अगर आपके person थर्ड person से किसी से बात कर भी रहे हैं और अगर आप उनसे सही में बात करोगे ना और प्यार से और उससे उसका हाल चाल पूछोगे, उसकी केयर करोगे, तो उनके लगेगा अरे यार मैं तो उस बंदी के पीछे ऐसी भागता रहा, मेरी बंदी तो इतनी अच्छी है, ये तो मेरा इतना ख्याल रखती है, मेरे को इतना प्यार करती है, मेरी इतनी केयर करती है। तो क्या होगा, नेचुरली सी बात का आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा। फिर वो बंदा, अगर आपके पास ही उसको सब कुछ मिलेगा तो वो बंदा बाहर क्यों भागेगा, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब यही, आप बोलोगे कि दीदी बहुत लंबा बोल गई है, लेकिन मैं आपके लिए बोल रही हूँ गाइस कि मेरे को ये है कि आपका जो एक, मैं चाहती हूँ कि जो दो लोग हैं ना, मैं आप दोनों, मतलब मैं हर किसी का यही चाहती हूँ कि हर किसी को उसका प्यार मिलना चाहिए। लेकिन तब अगर आप पॉजिटिव वाइब्स उनको सेंड करोगे तो आप उनके लिए पॉजिटिव, रात को भी सोते वक्त हर वक्त यूनिवर्स का thank you कीजिए कि universe thank you so much, आपने ये इंसान मेरी लाइफ में लेके आए हो, बस अब मेरी यही आपसे विश है मेरी कि आप मेरे को ये person के साथ मेरी शादी हो जाए, या कुछ भी अच्छे अच्छे थॉट दिमाग में लाइए, नेगेटिव सोच मत लाइए, अच्छे अच्छे। अगर आप चाहते हो कि वाकई इसी बंदे के साथ आपने अपनी लाइफ बितानी है तो आप क्या करिए, आप पॉजिटिव वाइब्स उसको भेजिए और उनको बोलिए। हाँ देखिए, अगर आपके साथ कुछ गलत हो रहा है तो जस्टिस कार्ड तो पहले ही आ गया, देखो आपके साथ जस्टिस होगा।
क्योंकि अगर आप लोग कुछ गलत नहीं देख रहे, लेकिन भगवान तो देख रहा है, यूनिवर्स देख रहा है, एंजल्स देख रहे हैं, वो आपकी हेल्प करेंगे। लेकिन अगर रीडिंग में पूरा देखा जाए तो नेगेटिव कार्ड कोई नहीं है। Apke person आपसे प्यार बहुत करते हैं, आपके लिए स्ट्रेस लेते हैं, आपके लिए पोजेसिव बहुत है, आपके साथ शादी करना चाहते हैं, आपको अपनी पूरी दुनिया मानते हैं, आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, ऑब्सेस्ड हैं आपके प्रति, बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हैं। तो अब नेगेटिव कार्ड तो इसमें कोई भी नहीं है। देखिए आपके रिश्ते के लिए फाइट कर रहे हैं। दूसरा कार्ड देखिए, आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपनी लाइफ में लाने के लिए। देखिए तीसरा कार्ड देखिए, आपके साथ सेलिब्रेट करना चाहते हैं अपनी लाइफ को, ठीक है। ये देखिए आपकी वज-, अपने आप को आइसोलेट कर लेते हैं जब आपसे बात नहीं हो पाती या कहीं कभी-कभी आपका झगड़ा हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो अपने आप को आइसोलेट कर लेते हैं, आपको अपनी क्वीन मानते हैं। देखिए जितने भी देखिए कार्ड आए हैं, देखिए विक्ट्री चाहते हैं आपके साथ। अब और आप क्या चाहते हो गाइस? मेरे को तो कुछ भी नेगेटिव नहीं लग रहा। आपकी जो रीडिंग है बहुत ही पॉजिटिव आई है और ये करंट एनर्जी है अभी की, जस्ट राइट now की, आज, आज के दिन की apke person की यही एनर्जी मेरे को फील हो रही है कि apke person आपके लिए बहुत लॉयल हैं। और को, अभी मेरे को इसमें पूरे कार्ड्स में थर्ड पार्टी कहीं भी मेरे को नज़र नहीं आई। था। अच्छा एक बात मैं और बताना चाहूँगी गाइज, हर बंदे को ये लगता है थर्ड पार्टी का मतलब है कोई तीसरा पर्सन, नहीं, ये गलत है। आपको एक बात मैं अभी बताना क्लियर करना चाहूँगी, थर्ड पार्टी का मतलब होता है, ये नहीं होता कि थर्ड पार्टी कोई तीसरा पर्सन ही हो। अगर पर्सन भी है तो उसकी मदर हो सकती है, उसकी भाभी हो सकती है, उसकी बहन हो सकती है, उसकी फैमिली हो सकती, उसका वर्क हो सकता है। थर्ड पार्टी अलग अलग होती है। हाँ, अगर मैं स्पेशली थर्ड पार्टी पे रीडिंग कर रही हूँ तो आप सोच सकते हो कि हाँ थर्ड पार्टी, उसमें भी एनर्जी मैं पिक कर पाऊंगी अगर थर्ड पार्टी पे भी करूँगी। लेकिन ये नहीं है कि थर्ड पार्टी, अगर आप सोच लो कि हाँ थर्ड पार्टी का कार्ड आ गया तो अब ये तो बंदा किसी और के साथ बातें कर रहा है, नहीं, थर्ड पार्टी कोई भी हो सकती है। उसका वर्क एरिया हो सकता है, उसका फैमिली हो सकती है, उसकी भाभी, माँ, बहन, कुछ भी, फ्रेंड्स, कोई भी हो सकता है। थर्ड पार्टी का मतलब सिर्फ यही नहीं होता कि कोई थर्ड बंदा ही हो। इसीलिए प्लीज़ गाइज आप जब भी सोचो, अच्छा सोचो, पॉजिटिव सोचो और जितना हो सके यूनिवर्स को thank you बोलते रहिए। और आज आप सोच रहे होंगे कि मेरा भाषण बहुत लंबा हो गया है, तो एक्चुअली बस मैं आपको ये सही राह पे गाइड करना चाहती हूँ। मैं ये चाहती हूँ आपको सही गाइड करूँ, आप सही रास्ते पे चलो। आ, किसी थर्ड पर्सन की बातों में आके या किसी की बात में आके अपने पर्सन पर आपको कुछ भी बोलने की ज़रूरत नहीं है कि नहीं उसने मेरे को ये बताया। देखो, प्यार आप करते हो, वो आपसे करते हैं, आप दोनों एक दूसरे की फीलिंग समझते हो, आप दोनों एक दूसरे को अच्छी से समझते हो, सबको पता है कि आप कैसे हो, ठीक है। तो तीसरा बंदा अगर आपको कुछ बोल के चला गया तो इसका मतलब तो ये है कि apke person पे आपको विश्वास नहीं है, अगर आप उन्हें उस इतनी हज़ारों की भीड़ में उस बंदे को चुना है तो कुछ सोचकर ही चुना होगा ना, राइट? अगर वो आपको अपनी दुनिया मानते हो, मानते हैं, सॉरी, अगर वो आपको अपनी दुनिया मानते हैं तो आपके लिए भी वो इंसान दुनिया ही है। वरना इतनी हज़ारों की भीड़ में एक बंदा ही थोड़ा अच्छा लगता है। पता क्यों अच्छा लगता है? क्योंकि हम उसको सच्चा प्यार करते हैं, इसीलिए हज़ारों की भीड़ में हमें सिर्फ वही एक इंसान अच्छा लगता है, चाहे आपके सामने कितने लोग आ जाएं। तो गाइस रीडिंग बहुत लंबी हो गई है I think, तो मैं यहीं पे चलिए एक गाइडेंस कार्ड भी निकाल लेते हैं आपके लिए आज के दिन के लिए, क्या गाइडेंस क्या है। ये है आपका गाइडेंस का कार्ड, देखते हैं क्या निकलता है, मैंने भी देखा नहीं अभी। एस ऑफ सॉर्ड्स, देखिए अब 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 बोलने की कोई ज़रूरत ही नहीं रही, अब मैं क्या बोलूँ आपसे। एस ऑफ सॉर्ड्स नई शुरुआत आपके साथ करना चाहते हैं, ये है आज की गाइडेंस। तो गाइज I hope आपको मेरी रीडिंग ये पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, और आप इस एनर्जी को क्लेम कीजिए। अगर आपको रीडिंग अच्छी लगी है तो नेक्स्ट रीडिंग पे आप बताइएगा मेरे को। प्लीज़ गाइज मेरे को कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताया कीजिए आप कि आपको ये जितनी भी मैंने रीडिंग की है पूरी एनर्जी आपको कितनी रेजोनेट हुई है, क्योंकि आपके कमेंट से मेरे को ये पता चलेगा कि आप, आपके साथ ये रीडिंग कितनी रेजोनेट हुई है, और नेक्स्ट मेरे को ये पता लगेगा कि मैं आपकी एनर्जी को कितना पिक कर पा रही हूँ। तो आप जब भी मेरे को कमेंट में मेरे को ज़रूर बताया कीजिए प्लीज़, मेरी रिक्वेस्ट है कि आपको ये रीडिंग कितनी रेजोनेट हुई है, क्योंकि ये रीडिंग एक लोग नहीं हज़ारों लोग देखते हैं, हर एक अलग अलग इंसान के लिए अलग अलग मैसेज निकल कर आता है। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है आपके लिए कि आप कमेंट में ज़रूर बताइए मेरे को और इस रीडिंग को क्लेम कीजिए, और thank you universe, thank you angels ज़रूर लिखा कीजिए कमेंट में, क्योंकि इसके साथ आपको यूनिवर्स की बहुत बहुत ब्लेसिंग मिलेगी। और जाते जाते यही बोलूँगी कि अपना ख्याल रखिए, पॉजिटिव सोचिए, और I love you my all family, YouTube family. Naina आपका बहुत बहुत स्वागत करती है और आपके साथ है। नेगेटिव सोचने की कुछ भी ज़रूरत नहीं, खुश रहिए, और सबसे बड़ी बात अपने आप को प्यार कीजिए। अगर आप अपने आप को प्यार करोगे तो आपको दुनिया की हर चीज़ अच्छी लगेगी। तो जाने से पहले पहले बस यही बोलूँगी गाइज कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Bye bye guys, I love you.